North Western Railway Employees Union, All India Railway Men's Federation एक जिम्मेदार संगठन है। सरकार जब पहली बार वर्ष दो हज़ार चौदह में सत्ता में आई थी, तभी से उनकी विचार रेलवे के निजीकरण को लेकर निश्चित रूप से था और लगातार उन्होंने दो हज़ार चौदह से लेकर सोलह तक ये प्रयास को उन्होंने आगे बढ़ाने का भी काम किया था। कई स्टेशनों का प्राइवेटाइजेशन करने की बात कही थी, कई गाड़ियों का निजीकरण करने की बात कही थी, लेकिन यूनियन संगठनों के दबाव में आकर उन्होंने उस पर अपने कदम वापस लेने का काम किया था। जब दूसरी बार प्रचंड बहुमत से यह सरकार जीत कर आई है और जो इन्हों पुराने एजेंडे में इश्यूज बकाया रह गए थे, उन्हें उन तमाम मुद्दों को उन्होंने एक बार फिर उठाने का काम किया है। और जैसा हमने पहले भी कहा था कि रेलवे पर इस सरकार की सबसे बड़ी कुदृष्टि है और उसी के चलते इस रेलवे के स्टेशनों का वर्ल्ड क्लास बनाने के नाम से प्राइवेटाइजेशन किया जा रहा है, गाड़ियों में बेहतर सुविधा देने के नाम से गाड़ियों को निजी ऑपरेटर्स के हाथ में सौंपने का काम किया जा रहा है। चार अक्टूबर को इन्होंने आगे बढ़ते हुए पहली तेजस ट्रेन को हरी झंडी दिखाने का काम किया। पूरे देश की भारतीय रेल पर सभी जगह जबरदस्त विरोध प्रदर्शन All India Railway Men's Federation ने किया। North Western Railway Employees Union ने इस जोन के अंदर एक सौ एक स्टेशनों पर भारी प्रदर्शन करने का काम किया। तेजस ट्रेन जो पहले दिन चली, उस ट्रेन को गाजियाबाद में संगठनों के विरोध के तहत खड़ा होना पड़ा, रुकना रुकने पड़ा। इन तमाम विरोध के बावजूद भी जो एक मानस और एक जो नियत सरकार ने बनाने का काम किया है, ऐसा प्रतीत होता है कि सरकार ने प्रचंड बहुमत प्राप्त करने के बाद देश की गरीब जनता, देश के कर्मचारी, देश के मजदूर वर्ग, इनको सुनने का काम नहीं करके बल्कि पूंजीपतियों को लाभ पहुंचाने के लिए अपना मानस और आगे बढ़ाते हुए ये सब काम तेजी से करने शुरू कर दिया। All India Railway Men's Federation इसका कड़ा विरोध करती है, लगातार विरोध करती है। और आप देखिए कि माननीय प्रधानमंत्री जी के आदेशों के तहत नीति आयोग भी रेलवे बोर्ड को पत्र लिखने का काम करती है। रेलवे बोर्ड के सी आर बी को एम्पावर्ड कमेटी के अंदर दबावपूर्ण तरीके से बनाने का काम होता है और उन्हें प्रेशराइज किया जा रहा है रेल मिनिस्टर के माध्यम से कि आपको पचास गाड़ियां एक साल के अंदर अंदर चलानी है, आपको डेढ़ सौ स्टेशन एक साल के अंदर आपको प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन करना है। मैं आपको इस बारे में बताना चाहता हूं कि अभी देश की आम जनता, गरीब जनता तक इस बात का संदेश पहुंचा नहीं है। कर्मचारी तो निश्चित रूप से इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन आम जनता आज भी इसका विरोध नहीं कर रही। जिस दिन आम जनता इन गाड़ियों में बैठने के लायक नहीं रहेगी, जिस दिन आम जनता, सामान्य जनता इन गाड़ियों का किराया वहन कर नहीं पाएगी, उस दिन उस आम जनता इस सरकार के सामने अपना सीना तान कर खड़ा होने का काम करेगी, विरोध करेगी। तब इस देश की सरकार को समझने का काम करना पड़ेगा। आज ही के अखबार में हमने ये पढ़ने का भी काम किया और आप लोगों ने भी पढ़ा होगा, और इस चैनल के माध्यम से मैं ये संदेश देश की आम जनता को भी देना चाहता हूं कि I R C T C ने एक गाड़ी बुक करने का काम किया जिसमें कपल्स को उन्होंने विशेष सुविधाओं के साथ में घुमाने का एक कार्यक्रम रखा था, जिसमें मात्र दो कपल्स ने अपनी टिकट बुक कराई। इतनी महंगी टिकट है कि वो गाड़ी भर नहीं पाई और मजबूरन I R C T C को वो गाड़ी रद्द करनी पड़ी। इस प्रकार की स्थितियां पैदा होने का काम होगा और मैं समझता हूं कि देश की आम जनता से भारतीय रेल को दूर किया जा रहा है। ये बहुत ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन All India Railway Men's Federation इसका कड़ा विरोध करती है और आगे भी करती रहेगी। आने वाले समय में अगर सरकार नहीं रुकती है और चार तारीख के प्रदर्शन के बाद भी जो उसने इस तरीके से तेजी से और आगे बढ़ने का काम किया है, तो फिर हम इसे चुनौती के रूप में स्वीकार करते हैं। और आने वाले समय में अभी चार और पाँच दिसंबर को हमारा All India Railway Men's Federation का अधिवेशन चेन्नई में होने वाला है। वहां पर हम लोग निश्चित रूप से बैठकर इस पर निर्णय लेने वाले हैं कि आगे हमें डायरेक्ट एक्शन लेना है, इस सरकार से किस तरीके से इस निजीकरण के खिलाफ लड़ना है, इस पर एक बहुत बड़ी बहस, चर्चा और एक निर्णय लेने का काम किया जाएगा।
सर, आम जनता तो उस ट्रेन में नहीं जा सकती, रेलवे अधिकारी को भी उसमें पास और पी ओ भी अलाउ नहीं है।
निश्चित रूप से निश्चित रूप से आम जनता इसमें सफर नहीं कर सकती। जो रेल कर्मचारी रेलों को चलाने का काम करते हैं, वो रेल कर्मचारी जिन्हें पास पी टी ओ की सुविधा मिलती है, वो सब बंद हो जाने का काम होगा। उस रेल कर्मचारी इसमें यात्रा नहीं कर पाएगा और ऐसी परिस्थिति में इस देश की सरकार को इस विरोध को समझना चाहिए।
सर, ऐसी परिस्थिति में ये रेलवे ठेके पे चल जाती है तो रेलवे को क्या नुकसान है?
निश्चित रूप से रेलवे को बहुत बड़ा नुकसान है। आज हम जो बात कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं और पूरे स्टैटिस्टिक्स के साथ कर रहे हैं, पूरे हमारे पास साक्ष्यों के साथ कर रहे हैं कि आज की तारीख में हम लोग भारतीय रेल सरकार के माध्यम से चलने के बाद भी, इतनी बड़ी देश की सेवा करने के बाद भी आज लाभ के अंदर चलने का काम कर रही है। हमारा जो उत्पादकता के आधार पर जो रेल कर्मचारियों को बोनस मिलता है वो देखिए आप, लगातार पिछले पाँच वर्षों से अठहत्तर दिन का मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि हम लोगों ने कभी भी इस रेलवे को नुकसान में नहीं चलने दिया। इतनी सेवाएं करने के बाद, इतने कंसेशन देने के बाद, इतनी तमाम सुविधाएं हमारे देश के विभिन्न प्रकार के नागरिकों को देने के बाद, विकलांग को कंसेशन दिया जाता है, हमारे सीनियर सिटीजन को कंसेशन दिया जाता है, हमारे जो भूतपूर्व सैनिक हैं उनको कंसेशन दिया जाता है, इस प्रकार महिलाओं को कंसेशन दिया जाता है। इस तरीके के एक सौ सत्ताईस तरीके के कंसेशन देने के बावजूद भी हम इसको लाभ में चलाने का काम कर रहे हैं। प्राइवेट एजेंसियां जब इनको चलाने का काम करेंगी तो आप बताइए कि किस तरीके से सारे कंसेशंस को ख़त्म करेगी। सेवा नाम ख़त्म हो जाएगा, व्यापार नाम शुरू हो जाएगा। इस बात को इस देश की सरकार समझने का काम नहीं कर रही है।
आपका नाम?
अरुण गुप्ता, मंडल सचिव, North Western Railway Employees Union.